नमस्कार साथियों, मेरा नाम कुशल आनंद है। आप सभी मुझे बहुत अच्छे से जानते हैं कुशल भैया के नाम से। तो आज का डिस्कशन है कि क्या SSC CHSL 2022-23 mock test देना जरूरी है, और अगर हाँ तो क्यों, और अगर ना तो क्यों नहीं। देखिए, जो लोग mock test देते हैं उनका हाथ कोई नहीं पकड़ सकता। अब इस हाथ कोई नहीं पकड़ सकता का अर्थ क्या है? उनकी सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता। मतलब क्या कर रहे हो आप? रियल मूवी के लिए प्रैक्टिस कर रहे हो। रियल मूवी मतलब क्या? जो भी आपका रियल एग्जामिनेशन होने वाला है आप उसके लिए प्रैक्टिस कर रहे हो। अल्टीमेटली देखो, बहुत आसान सी भाषा में आपने बहुत सारे वीडियोस देखे हैं यूट्यूब पे, अलग-अलग चैनल्स पे, मोटिवेशनल लेक्चर्स, ऐसा करो वैसा करो, ये ना करो वो ना करो। मैं कहता हूँ वो करो जो आपका दिल कहता है। बट हाँ, कुछ रूल्स हैं हेल्दी रहने के लिए। जैसे खाना खाना जरूरी है, वैसे सिलेक्शन पाने के लिए भी कुछ रूल है, और उसमें से एक रूल आता है कि mock test देना जरूरी है। मैं आज आपको वो सारे कारण बताऊंगा कि क्यों वो जरूरी है, लेकिन मौखिक रूप से, क्योंकि मैं 10 स्लाइड का पीपीटी बना देता, फिर आप बस यही देखते रह जाते, स्पीड की बात कर दिया, एक्यूरेसी की बात की। यूजुअली जो होता है, आप कुछ ऐसी बातें हैं जिनको आप कागज पे नहीं लिख सकते, सिर्फ आप और हम सोच सकते हैं। तो आइए ना उन बातों को डिस्कस करते हैं, वही रियलिटी है। किताब, आप यहां पे क्यों आते हैं, आप टीचर्स को क्यों सुनते हैं? आप कुछ वैसी बातें खोज रहे हैं जो आपको किताबों में नहीं मिलती। तो उस किताबी बातों को पकड़ के और आगे चलना मेरे हिसाब से तो सही नहीं है, और मुझे ऐसा लगता भी नहीं है कि आपका उद्देश्य किताबी बातें जानना है, उससे हट हट के कुछ जानते हैं ना, क्या इंपॉर्टेंस है। और दूसरी बात, हमेशा इस बात को दिमाग में रखिए कि चीजों को बहुत खींचने से कोई फायदा नहीं है। अब लेक्चर देना है कि मॉक क्यों जरूरी है, तो इस पे शायद मैं अगले छह घंटे बोलूं, लिटरली मैं छह घंटे बोल सकता हूं। एक टीचर की आदत होती है, बट यह भी सत्य है कि उस छह घंटे में सारी की सारी काम की बातें नहीं होंगी, कुछ ऐसी बातें होंगी जो माहौल बनाने वाली बातें होंगी। तो बिना माहौल बनाए इस बात को समझते हैं कि भाई मॉक देना क्यों जरूरी। देखिए, मॉक क्या है? एक रिहर्सल। आप रियल प्ले, रियल ड्रामा के पहले रिहर्सल करते हो ना, क्यों नहीं करते? क्यों इम्प्रैक्टो इम्प्रैक्टो चले जाते हो? वो इम्प्रैक्टो क्या होता है? बिना कोई तैयारी के सीधा बोलना। आप पब्लिक स्पीकर तो हो नहीं ना, ना ही आप उस तर्ज पे अभी पहुंच पाए हो, ना ही आपकी तासीर अभी वहां पहुंच पाई है। उन सारी चीजों में समय लगता है। मतलब आज कोई व्यक्ति अगर आपके सामने सफल है ना, तो जरा उससे कभी पूछिए कि उसने कितनी रातें बिना सोई गुजारी है। इन बातों को सोचिए ना। आज कोई सफल है, हमें उसे सफलता बहुत अच्छी लगती है। कोई मिलीनियर करोड़पति व्यक्ति जब एक वीडियो बना रहा होता है ना अपनी एकदम महंगी सी गाड़ी में कि ये देखिए मैं यहाँ घूमने गया, आप देखते हैं there are ample of channels on YouTube जहाँ पे आप ये ब्लॉग्स देख रहे होते हो, उसने खाना क्या खाया, पास्ता कितना खाया, दूध कितना डाला, सारी चीजें। तो अगर वो 40 मिनट की वीडियो है, 25 मिनट की वीडियो, आप सुकून से देखते हैं बिना प्लेबैक स्पीड को बढ़ाए या घटाए, आप आराम से एंजॉय करो, उसके लाइफस्टाइल को देख रहे हो। बट अगर वही व्यक्ति 2 मिनट की वीडियो ये बनाता है कि वो मिलीनियर कैसे बना, वो सफल कैसे हुआ, वो करोड़पति कैसे बना, हम उसको नहीं देख रहे होते। मतलब हम रिहर्सल से डरते हैं, हम ये डरते हैं कहीं हमसे गलतियां ना हो जाए। मैं हमेशा कहता हूं ना, भगवान ने हम सभी के लिए गलतियां फिक्स कर रखी हैं कि जा पुत्र जा वत्स, तू अपनी जिंदगी में 1873 गलतियां करेगा। तो ऐसा क्यों ना करें कि उन सारी गलतियों को हम क्लासेस में ही कर लें, मॉक में ही कर लें, रिहर्सल्स में ही कर लें, ताकि रियल एग्जामिनेशन, रियल ड्रामा जब आप शुरू करते हो एक भी गलतियां ना हो। अब मॉक क्या है? आपका दर्पण है, आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। क्लासेस तो ऐसे ही आती रहेंगी जाती रहेंगी, लेकिन कॉन्सेप्ट बरकरार रहना चाहिए। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कहा था कि सरकारें आएंगी जाएंगी, लेकिन देश की उन्नति जरूरी है। और यही कारण था आज हम सभी अटल बिहारी वाजपेयी जी को इतना ज़्यादा मानते हैं। तो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में उस चीज़ को आप ऐसे जोड़ सकते हो कि ट्रिक्स आएंगी जाएंगी, तरीके नए आएंगे जाएंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट बरकरार रहना चाहिए। मतलब वो एक डिसिप्लिन रूटीन आपका बरकरार रहना चाहिए। तो जो टाइम टेबल आप बनाते हैं ना, उसमें mock test होना ही चाहिए। अब इस बात को सोचें कि जरूरी क्यों है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया वो एक रिहर्सल है। जरा सोचिए ना, आपने अपने स्कूल डेज में कोई ना कोई प्ले, ड्रामा, नाटक हम सभी करते हैं ना, किया होगा। हम रिहर्सल्स करते थे ना, टीचर्स को दिखाते थे ना, अपने फ्रेंड्स को दिखाते थे ना। तो यहाँ पे फिर क्यों उससे हम वंचित रह जाते हैं जब आपको सारी सुविधाएं मिल रही हैं। pw आपको क्लासेस के साथ साथ मॉक भी दे रहा है। मतलब डाटा है, मैंने देखा, मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ कि मतलब 70 से 80% लोग मॉक खोलते ही नहीं हैं। मे बी उनमें से कुछ ऐसे लोग होंगे जो कहीं और का मॉक दे रहे होंगे, ऑफलाइन मॉक दे रहे होंगे, कहीं का ऑनलाइन मॉक दे रहे होंगे, बट ये डाटा सोचने वाली चीज़ है। और यही कारण है, क्या 100 के 100% सिलेक्शंस हैं? कोई आपको गारंटी कर रहा है? अगर कर रहा है तो झूठ बोल रहा है। अपने विवेक का इस्तेमाल कीजिए, ऐसा हो ही नहीं सकता है। No one can guarantee you anything. आप ही वो व्यक्ति हैं जो अपने आप को कुछ गारंटी कर सकते हैं और कोई गारंटी नहीं कर सकता। यही सत्य है जिंदगी का, this is the reality.
तो जो एग्जामिनेशन में जो पेपर दिया जाता है वो इस सीक्वेंस में दिया जाता है। एग्जामिनर हमेशा ये चाहता है कि आप 100 के 100 सवाल ना पढ़ पाएं, बनाना तो दूर की बात है, वो ये चाहता है कि आप पढ़ ही नहीं पाएं, और हम उसके चाह पे बिल्कुल खरा उतरते हैं। 78% लोग वैसे होते हैं जो पूरे के पूरे सवाल पढ़ ही नहीं पाते हैं। मात्र 22% लोग पूरे के पूरे सवाल पढ़ पाते हैं और सिलेक्शन उन्हीं 22 में से होता है। तो मॉक आपको उस 78% से निकाल के 22% में ले जाएगा। सबसे पहली बात तो ये, लेट सपोज पेपर का जो पैटर्न आपके एग्जामिनेशन में आता है, अगर आप पहला सवाल लेट सपोज आप 20 सेकंड में कर रहे हैं रीजनिंग से, वैसे आप शुरुआत कर, ऐसा नहीं कि मैं रीजनिंग पढ़ाता हूं तो मैं कहता हूं रीजनिंग से शुरू करो, वैसे करना चाहिए, इस पे एक लॉजिक है, मैंने आपको बताया है किसी वीडियो में। तो पहला सवाल अगर आप 20 सेकंड में बना रहे हैं, दूसरा शायद आप 18 में बना लें, तीसरा शायद आप 15 में बना लें, चौथा आप 1 मिनट 15 सेकंड में नहीं बना पाएंगे। उस चौथे सवाल को वहां पे एग्जामिनर ने जानबूझ के डाला है, that is a speed breaker question, उसको छोड़िए, आगे बढ़िए। अगर आपने मॉक नहीं दिया है, आप सांड की तरह उस सवाल से लगे रहेंगे कि भाई हमने 3 सवाल बनाए, look at your confidence, confidence आपका यहां है। अब चौथा सवाल छोड़ने वाला था, that was a speed breaker question, आपने नहीं ऐसा किया। परीक्षा में हर सवाल बनाने को नहीं होते, इस चीज को याद रखो। कभी-कभी आपको पतली गली से भी निकल जाना होता है। आप अपने लाइफ से चीजों को जोड़िए ना, everything is what you are leading in your life, कुछ अलग नहीं है। That is the reason आज मैं कोई पीपीटी पे बना करके ये देख लो ऐसा होता है, मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा हूं, बस दो ही स्लाइड है। एक SSC CHSL 2022-23 mock test क्यों जरूरी है और दूसरा थैंक यू, दैट्स इट. तो ये रियलिटी है कि ये एक रिहर्सल है जो आपको रियलिटी, आपकी दर्पण बताएगा आप कहाँ स्टैंड करते हैं, क्या वो वीक सेक्शन है और उस पर किस तरीके से काम करना है। अगर 100 में से लेट सपोज आपने 80 सवाल बना लिए तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक रहा है, बट अगर आप 50 सवाल बना रहे हैं तो आप सिलेक्शन से दूर नहीं, बहुत दूर है। तो सही तरीका की अगर हम बात करें, इंपॉर्टेंस तो हमने समझा, सही तरीके की बात करें तो सही तरीका कुछ ऐसा होता है, अगर आप एक घंटे का मॉक लगा रहे हैं, जरा सोचिए ना, 100 सवाल हैं, 60 मिनट है, एक सवाल के लिए मात्र 36 सेकंड है, क्या हर सवाल 36 सेकंड में आप बना सकते हैं? टीचर्स आपको गारंटी करते हैं, वो उनका काम है। नेता भी तो आपको बहुत सारी गारंटीज करती हैं, कितनी गारंटी पूरी होती है? मैं हमेशा कहता हूं ना, रीजनिंग के हर सवाल आप 10 सेकंड में नहीं बना सकते हो, शायद आपको 1 मिनट 10 सेकंड देना पड़े। तो एक सवाल के लिए अगर आपके पास 36 सेकंड है मतलब सोचने वाली बात है कि आपको कितना स्पीड मेंटेन करना होगा और वो स्पीड आपको mock test से आएगा, और कोई उपाय नहीं। आप कितना भी ट्रिक सीख लीजिए, कितना भी कॉन्सेप्ट सीख लीजिए, आप कितने भी एक्यूरेसी पाले, कितना भी आप अपने आप को कैलकुलेशन फ्री बना ले, वो स्पीड नहीं आ पाएगा बिना mock test के। तो ये आपका दर्पण है, आपको ये बताता है कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं। और लेट सपोज आपने 50 क्वेश्चन बनाया तो वो प्रॉब्लम नहीं है जो बन गया, जो नहीं बना वो समस्या है। अब उस पर अगले दो घंटे आपको काम करना होगा। हमें क्या लगता है मॉक मॉक टेस्ट देना क्या एक घंटे का काम है? नहीं, वो कम से कम दो घंटे का काम होता है, दो से ढाई घंटे का काम होता है। इनिशियल लेवल पे आप स्वॉट एनालिसिस कर पाते हैं, स्ट्रेंथ वीकनेसेस के बारे में आप अपने जान पाते हैं और अपॉर्चुनिटीज भी आप जानते हैं और थ्रेट्स भी जानते हैं। स्वॉट आपने सुना होगा, बड़ा ट्रेंडिंग सा वर्ड है, नहीं तो you'll just miss your examination selection just by hair. English में ये सारी चीजें आपने सीखी होंगी। सो mock test दीजिए, बहुत जरूरी है, समय निकालिए, भले ही आपके रेगुलर क्लास स्किप हो जाए, लेकिन एक टाइम फिक्स होना चाहिए mock test का। और जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आउट होता है, आपको पता चल जाता है कि लेट सपोज आपका एग्जामिनेशन एक्स वाई जी दो फरवरी को है, इस शिफ्ट में है, उस दिन से तो सारी चीजें अलग, रेगुलर क्लास कितना भी इंपॉर्टेंट क्लास क्यों ना हो, रिकॉर्डेड देखेंगे। ऑनलाइन क्लास का यही फायदा है ना, आप एक टीचर को दस मिनट बुलवा सकते हैं, दस बार बुलवा सकते हैं, वीडियो प्ले करते रहिए, उसको उनको तेज बुलवा सकते हैं, आप धीमे बुलवा सकते हैं, आपकी चॉइस है। तो आपको क्या करना है कि कितना भी इंपॉर्टेंट क्लास क्यों ना हो, एक बार आपका एडमिट कार्ड आपके हाथ में आ जाए, आ गया, आपको ये पता चल गया आपका एग्जामिनेशन किस डेट को है, किस शिफ्ट में है, आप mock test देना शुरू कीजिए, बिल्कुल उसी समय पे शुरू कीजिए। विश्वास मानिए आपका दिमाग ऐसा सेट हो जाएगा ना, मतलब आप हर दो से तीन mock test में अपना एक नंबर बढ़ा लेंगे, और ये एक नंबर बड़ा ही महत्वपूर्ण है। ये या तो आप पारी के उस पार या फिर इस पार, सिलेक्शन, सेलेक्टेड और या नॉट सेलेक्टेड। तो इस बात पे विचार कीजिए, अपने विवेक का इस्तेमाल कीजिए। जरूरी नहीं है सामने वाला जो कह रहा है वही सही है। आप इंटेलेक्चुअल्स हैं, आप सोच समझ सकते हैं, इतने समझदार तो हैं कि अपनी गलतियां और अपने वीकनेसेस को आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। मैं शायद आपसे आज तक मिला भी नहीं हूं, ना देखा भी नहीं हूं। ये हमेशा मैं कहता हूं ना, ये बड़ा ही अजीब होता है हम लोगों के लिए। आप हमें सुन सकते हैं, देख सकते हैं, मैं बस आपको पढ़ सकता हूँ। बहुत कम लोगों से बातें होती हैं, कुछ लोग फ़ोन मैसेज करते हैं, कभी-कभी लोग ऐसे भी मिल जाते हैं मेट्रो में, कभी किसी बाजार में, तो बातें होती हैं। वहाँ पे उनसे पाँच मिनट बात करके I can figure out कि हाँ ये कमी है इसमें, ये स्ट्रांग पॉइंट है, बट मैं लाखों लोगों से नहीं मिल सकता हूँ ना। तो आप अपनी शक्तियां को पहचान सकते हैं, आपसे बेहतर कोई नहीं पहचान सकता है। तो mock test दीजिए, मेरा विश्वास मानिए, ये अलग ही निखार देगा आपको और आपको अच्छा फील होगा। मैं कोई किताबी बातें नहीं कर रहा हूं, बहुत प्रैक्टिकल बातें की हैं आपसे।
ठीक है, तो मैं आशा करता हूँ इस मुझे सुनने के बाद आप इस पे ज़रूर सोचेंगे, विचारेंगे और इस पे काम करेंगे। फ़ायदे की चीज़ है तभी बोल रहा हूँ, फ़ायदे की चीज़ है तभी बोल रहा हूँ ना, अगर बिना फ़ायदे की चीज़ होती तो नहीं बोलता। ओके, तो कमेंट सेक्शन में मुझे निश्चित रूप से बताइएगा आप मेरे किस बात से सहमत हैं और किस बात से सहमत नहीं हैं। हम वहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं इन चीज़ों को कि हाँ ये कारण है, ये कारण नहीं है, और उससे हम फिगर आउट कर सकते हैं, इंडिविजुअल के बात के बारे में जान सकते हैं। यहाँ तो मैं एक जनरलाइज बोल रहा हूँ कि ऐसा होता है, बट हाँ अगर हम कमेंट सेक्शन में बात करते हैं तो हम ये फिगर आउट करने की कोशिश कर सकते हैं कि कौन कितना सही बोल रहा है और कौन कितना गलत बोल रहा है। फिर उस हिसाब से उसके सलेक्शन में और हम दो चार सीढ़ी जोड़ सकते हैं और उसको और ऊपर उठा सकते हैं। ओके, तो मैं आशा करता हूं आप सभी कमेंट सेक्शन में मुझे लिखेंगे। और बस इतनी सी बात थी, मैंने क्या बोला था, मात्र दो ही स्लाइड है। Thank you. Okay, all the very best, stay blessed, over and out.